नमस्त तमित्रो, स्वागत छे आपनू गिन्यान गोष्टी चैनल मा तो चालो, मडिये आजे एक नवा पुस्तक ने पुस्तक नू नाम छे महोतु राम मोरी, जेना सर्जक छे जेनी प्रथम अवरूती आर आर सेथ प्रकासंद्वारा बेहजार सोड मा प्रकासित थाएली जेनी किम्मत 155 रूपया औने 145 चुम्माली स्पेजनू अपुस्तक छे स्त्री जीवन ना अजवाडा ने अंधाराने रजू करती कमपन कथाओना आ सर्जक राम मोरी ए गुजराती सहित्य अने वाचकोए तथा विवेचकोए एकी अवाजे वधावी लिधेलू आ नाम अव्यक्तित्व छे खुबज नानी उम्मरे अनेक एवोडो अने मान सन्मान साथे आ कलम पौखाएली छे आ महोतु वार्ता संग्रह द्वारा स्त्रीयो ना मनो जगतना नवा लोकमा लई जाई छे वार्ता वस्तु सहिलाईती समझी सकाई एवू छे परन्तु कथाओनी अंदर गुंतायली गोर वास्तविक्ताने स्विकारवू कदाच वाचको माटे खुबज अगुरू थाई पड़े तेवू छे 21 मी सदी मा पण स्त्रीयो केवी वीशम परिस्तिति मा जीवे छे एकरूनता अहीं मुंगा रही अने गोकीरो मचावे छे अहीं ग्राम्य नगर अने माहनगर निश्त्रियोनी कथाओ छे जे आ खुणाओनी वाद करे छे ए पीडाओने पमपाडे छे जेनी वाद अजी सुदी कदाच आज सुदी आ साहित्य जगतमा थई नथी ए बधी कथाओ माथी पसार थता तमने अनुभवासे के स्त्री मास्टर ग्रेजुएट होए के पछी अंगूठा छाब अत्यन्त टेक्नोलोजी वच्चे जीवती होए के डूंगराना टूंग पर रहती होए मेगा मॉल माथी सोपिंग करती होए के गुजरी बजार माथी हटानू करती होए कीटी पाटी करती होए के जीवनती का माताना व्रत करती होए बन्ने अवस्तामा जीवती स्त्री योवच्चे कोई भेज छेज नहीं स्त्री ए मात्र स्त्री छे, जेने कोई एक नाम न थी, कोई एक सबंध न थी, कोई गोत्र न थी, के कोई जात न थी पुष्तक ना प्रस्ताव नामाज सर्जके पोताना लखाण विशे खुलासो करता कहिू छे के पोतानी वार्ताव फिनिस पक्सी जेवी छे जे कल्पनानी राखमाथी नर्या वास्तव जेवु स्वरूपलै शके छे, अथवा तो कहो के वास्तवनी राखमाथी कल्पनानी उड़ान भरी शके छे सर्जकना कहिवा प्रमाणे तेमनु वांचन खुबज विशाड रह्यू, नान पन थीच कई पन वांचय पछी विच्चारवानी तेमनी आधत, तथा एक एक वस्तुनों निरिक्षन करवानी तेमनी टेव, तेमाथी उद्भवता प्रस्टनों, अने तेमने आजे आ कथाओ वाचा मडी छे, सर्जकनी मानवमनमा आंत्रिक विश्वने छेक उंडे सुधी पहुचवानी तेमनी कडा, खुबज अध्भुत रही, पावनगरना गाम्य परिवेसमा थी, आवी कथाओनू सर्जन थयू छे, येम कही शकाई, सहेरनी सरममा, आने गामडानी अदबमा पंदोनी वातोंने सर्जके पोतानी कथामा छूथी रजू करया छे, महोतु ए वार्ता संग्र न थी, पन लागनी संग्र छे, येम कही शकाई, आ वार्तामा सर्जके आछा लसरका थी, मानविये सम्विद्नाना घट पडणोंने कलात्मक्ता थी ओडख्या छे, यूगो य गोथी आपणने एउ कहवामा आवे छे के स्त्री सम्विद्ना के स्त्रीने समझ्वी असक्य छे, स्त्रीना आसू, रुदन, आक्रम अक्ता, हतासा, निराशा, वेद्ना, हास्य, स्मीत, सूक, उच्सा, आनन, मात्रूत्व, व्रत, सामाजीक जवाबदार्यो, नैतिकता, सर सर्जके संपून पणे आ कथाओं मा आलेखी छे, सर्जकना कलम माथी स्त्री सम्वेद्ना धबके छे, विश्त्रे छे, उगे छे, आथमे छे, अने स्रुष्टीना विशाड सम्वेदन पट पर थड़कारो चुकी जवाई, एवी आलेखन सैली, जे सर्जकनी आगवी सेस्ता रही छे, महोतु, ए मोट्टा भागे एवी स्त्रियो नी वार्ता छे, जेमनी कमरे तीजोरी नी चावी नथी, परन्तु एक नकामू महोतु, जे 24 कल्लाक लटकतु रहे छे, जे रसोडमा उगी अने बेडरुम मा पोन थाई छे, एवी स्त्रियो ना सरीर ना प्रत् एनी आकथाओ साक्सी छे, भावनगरी बोली अने सुद्ध गुजराती भासाओ उपर सर्जकनु प्रभुत्व जोवा मडे छे, 22 वर्ष जेतली नानी उम्मर मा सर्जके जगतने क्यों नजीक्थी जोयू छे, तेवो वास्ताओना विवीत पड़नों खोलवा, आगवा न खास्ताओनी विवी, छटाओ निपजावी सक्केतानू सामर्थे वर्ताई छे, सम्वादों मा चुस्तता छे, समग्र क्रूतियों मा मर्मों अर्थो समझन प्रमाणे प्रक्टिया छे, क्रूतीना परिवेशने सहायक बने तेवा संकेतो द्वारा क्रूतीनी मावजद खास्करीने किसोरियोना साक्सी कथन तरिखे, विन्योक करी वार्ताओनू घरतल थयु हवा थी, वार्ताना अजान विश्वने स्परसी शकी छे, अहीं कोई अपपवाद वगर बधी वार्ताओ श्त्रीना जुदा-जुदा मनुभावने व्यक्त करे छे, श्त्री सर्जको पन आतली वार्ता लखे तो स्वाभाविक पने क्यांक पूरुष पात्रों देखाए त्यारे आ लेखकनू स्त्री केंद्रिये वलन आपना वार्ता विश्वने एक अनन्य घटना कई शकाई एउँ छे एतलुज नहीं पन स्त्री नी वीवीज सारीरीक प्रक्रियावने पन त टनतो टनत व्यक्त करी शक्याँछे चालो वाद करिये औ वर्ता संग्रनी मने च्रुष अन्यमे म मध कोसे चोँद वे लव तोखे व्याद करिये वश्वने शंग्रों ऑस मार्ता वने ने ब्हाद करता तमाम वार्ता वаз पकरां परिया जोवा मड़े छ महोतु अई स्त्रीनु प्रतिक छे, महोतानु स्थान जेम रसोडामा छे, एम पूरुस प्रदान समाजमा स्त्रीयोनु स्थान रसोडामा छे, महोतानी नियतीमा जेम धक्तकता तपेला उपडवानु छे, एम स्त्रीनी नियतीमा पन धक्तकता तपेला जेवा पुरुसो उप पड़वानू छे। महुतानी नियतीमा जें पोतानी मेला गेला राखी रसोडाने चोक् Correct राखवानू छे嘿। पुस्नी मांसीक तामसीक अने जातियन अबड़ाई पर पोतु मारवानू काम औरस्तियोनू छे। महोतू पण गमे एटलू धो तोय मेलू दाचेलो अने डाखाडू गीवाडू अने चीत्रे हालत मां जुवा मडे। एम स्त्रीनी हालत पण छुटक अपवादोने बाद करिये तो तेमने आ पूरुष प्रदान समझ मां अदल महोता जेवी नथी लागती कहीं। वाउ एतो छेज एवा सारादी बडत्रा बाजू जेवी वार्ताओं मां सर्जक पोतानू कौशल्य दाखफी शक्याचे। सवराष्टनी तडबोली नो विन्यो क्यारे कठतो नथी पन वार्ताग घरतर मां एनू संयोजन ध्यान ख्याचे तेवी बनी रहेँ छे। आमां महोतु नामनी प्रथम वार्ता संग्रव उपर थी गुजराती मां एक सोड फिल्म पन बनी छे। अने खुबज वखणाई पन छे। जयामां एक सामान्य मजूरी काम करती पगभर स्त्री जे नीनयों लई शके छे। तेवा नीनयों आलीशान मकानों मां रहती। कहवाती सगवडों भोगवती पूरुसोना आसरे जीवती स्त्रीयों क्याराई लई शकती नथी। ए वास्तविक्ता महोतुनामनी वार्तरमां जोवा मडे छे। 21.2 इफिन उपर थी पन एक सरस्मजानी सीरीज बनी छे। 21.2 इफिनना डब्बा मां थी खुलती औने वाव मां समय जती स्त्रीयोंनी वास्तविक्ता आ वार्तामां थी नित्री रही छे। मोट्टा बगनी वार्ताओमां स्तियोंनी करुणता कलपांत अने कौम अतना कथी भरेला पानाओ इयां जोवा मडे छे। नारीनी उपेक्षा समाजनी एनी पासे थी हद बहरनी अपेक्षा बहुडी इमेज जानी ता लोकोद्वारा करा एली छेरती रोज बरोदनी जिन्दगीनों कंटाडों वगेरे मोद्धाओने आवरीलेती आ पुस्तकनी वार्ताओ ने योग्यक्रम्मा गोठवामां आवे बाडपन ती लई घणपन सुधी कोई पन नारीना जीवननु प्रतिक बनी शके तेम छे वार्ता संग्रनी दरेक वार्ताओ पर अचुक लखवानू मन थाए परन्तु वाचकोना रसने ध्यन में राखी तमाम वार्ताओनू वणन अही नहीज करू माटे दरेक वाचके काड़ी एक सरस मजानू पिक्चर जोवानो आनन लई शकाए तेवी छे आवार्ताओ एक एक वार्ता माथी आख्विये नवल कथा माचवानो आनन्त मडी शके तेम छे बाड मानस्तने बाद करता दरेक उम्मर नी वेक्तिये आवार्तानों आनन्त लई शके तेम छे तो चा लो फरी मडीशु आवता शुक्रवारे